studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों I am sure कि आज सुबह से लगातार आप एक खबर देख रहे होंगे कि हमारे देश की सबसे बड़ी bank State Bank of India, इसके खिलाफ एक पिटीशन डाला गया है Supreme Court के अंदर, और ये पिटीशन रिलेट करता है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से, वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। लेकिन ये खबर आप देख सकते हैं, ADR that is Association for Democratic Reforms files contempt plea in Supreme Court. तो ये जो पूरा मसला है, जो पूरा इशू है, शुरू से लेकर एंड तक वो हम देखेंगे, और अभी क्या सिचुएशन है, Supreme Court ने इसको लेकर क्या बोला है इस पिटीशन को लेकर, वो भी मैं आपको बताऊंगा। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा जो फाउंडेशन बैच है जीएस का, UPSC का सबसे बड़ा बैच आप कह सकते हैं, क्योंकि इस बैच के अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की आपको तैयारी कराई जाती है। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कम कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। और सबसे पहले तो देखो electoral bond scheme, I am sure कि अभी पिछले महीने भी मैंने वीडियो बनाया था और उसमें आपको समझाया था कि ये, ये स्कीम है क्या। देखो 2018 में जो एनडीए की सरकार है वो इस स्कीम को लेकर आई थी और इसका मेन मकसद ये था कि जो फंडिंग की जाती है पॉलिटिकल पार्टीज को वो यहां पर हो सके और जो फंडिंग कर रहा है उसका नाम पब्लिक ना हो। तो सरकार का अपनी तरफ से यह कहना था कि हम चाहते हैं कि जो ब्लैक मनी है उसको हटाया जाए, जो पॉलिटिकल फंडिंग होती है उसमें, क्योंकि बहुत सारा पैसा पहले कैश में दिया जाता था, लेकिन अब यहां पर जो भी फंडिंग किया जाएगा वो इस बॉन्ड के माध्यम से किया जाएगा। और ये बॉन्ड क्या होगा, अगर मान लो मुझे एक लाख रुपए किसी पार्टी को देना है, चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस हो, आम आदमी पार्टी हो, तो मैं क्या करूंगा, एसबीआई के एक स्पेसिफिक ब्रांच में जाऊंगा और वहां पर अलग-अलग डिनोमिनेशंस के बॉन्ड पड़े हैं, जैसे एक हजार के, दस हजार के, एक लाख के, तो मैं एक लाख रुपए वाला बॉन्ड खरीद लूंगा और वो बॉन्ड क्या करूंगा, किसी पॉलिटिकल पार्टी को जाकर दे दूंगा। मान लो कांग्रेस को दे दिया या फिर बीजेपी को दे दिया, तो बीजेपी या कांग्रेस के पास पंद्रह दिन का समय होता है कि वो इस बॉन्ड को लेकर वापस बैंक जाए और वो एक लाख रुपए निकाल ले। ये पूरा प्रोसेस इस तरह से चलता है। और देखिए इसको लाने के लिए सरकार ने कई सारे बदलाव किए थे। यहां पर आप देख सकते हो जो कंपनीज एक्ट है, income tax act, foreign contribution regulation act हो गया, इस तरह के कई सारे बदलाव करने पड़े थे, तब जाकर ये सब कुछ आया था। और साथ ही साथ एक और चीज ध्यान रखिएगा कि यहां पर बॉन्ड के माध्यम से उन्हीं पॉलिटिकल पार्टीज को पैसा मिल सकता है जो section 29A of Representatives of People's Act 1951 के तहत रजिस्टर्ड हैं, और साथ ही साथ जब लास्ट चुनाव हुआ था तो उसमें लोकसभा में उनको कम से कम एक परसेंट वोट मिला है, तभी उनको यह हक दिया जाता है कि वो एक वो जो पैसा है बॉन्ड के माध्यम से वो कलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन इसको लेकर काफी ज्यादा चिंता हो रही थी, बहुत सारे जो अपोजिशन पार्टीज हैं उन्होंने Supreme Court के अंदर 2018 में ही इसके खिलाफ याचिका दर्ज करा दी थी कि ये जो स्कीम लाई गई है सरकार के द्वारा ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और फाइनली क्या होता है कि पिछले साल 2023 में अक्टूबर 31 से लेकर नवंबर 2, ये तीन दिन का पूरा हियरिंग चलता है पांच जजों की बेंच के द्वारा। और फाइनली Supreme Court का जजमेंट अभी जस्ट पिछले महीने फरवरी के महीने में सुनाया गया था। तो यहां पर ये जो पूरा बेंच है जिसको हेड किया जा रहा था भाई chief justice of India D Y Chandrachud ji, उन्होंने साफ साफ कह दिया कि ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम है इसको हम स्ट्रक डाउन करते हैं, मतलब ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ये होना नहीं चाहिए। और साथ ही साथ जो सबसे बड़ा कदम यहां पर Supreme Court ने उठाया वो ये था, SBI State Bank of India को बोला गया Supreme Court के द्वारा कि अभी तक जितने भी पैसे दिए गए हैं बॉन्ड्स के माध्यम से उसकी जो पूरी डिटेल है वो आप सिक्स्थ ऑफ मार्च तक, अब ध्यान रखिएगा ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज हम बात कर रहे हैं सेवेंथ ऑफ मार्च को, ठीक है। तो Supreme Court ने यह बोला था पिछले महीने कि सिक्स्थ ऑफ मार्च तक इसकी जो पूरी डिटेल है जिसके अंदर किसने ये पैसा भरा और किस पॉलिटिकल पार्टी को क्या पैसा गया, तो वो सारी डिटेल आप इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को सबमिट कर दीजिए और उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया अपने वेबसाइट पर इसको लगा देगा विद इन वन वीक। ये यहां पर बोला गया था Supreme Court के द्वारा। लेकिन अब क्या होता है, देखो अभी तक एसबीआई ने इसको लेकर कुछ भी नहीं कहा और अल्टीमेटली ये हुआ कि Supreme Court ने जो निर्णय लिया था, Supreme Court ने जो डायरेक्शन दिया था एसबीआई को कि आपको 6 मार्च तक ये सबमिट करना होगा, ऐसा नहीं हुआ। एसबीआई ने ये जो पूरा डेडलाइन है सिक्स्थ मार्च का ये मिस कर गया। और देखिए एसबीआई क्या की, फोर्थ ऑफ मार्च को अभी मंडे को Supreme Court गई और Supreme Court से गुहार किया कि ये जो हमें डेडलाइन दी गई है आप प्लीज इसको एक्सटेंड कर दीजिए थर्टीएथ ऑफ जून तक। और इसका रीजन क्या दिया गया, एसबीआई ने यह कहा कि ये जो पूरा डेटा है इसको निकालने में हमें बहुत समय लगेगा, मतलब ये जो पूरा इंफॉर्मेशन है बॉन्ड से रिलेटेड ये अलग-अलग साइलोज में पड़े हुए हैं, तो एक-एक बॉन्ड को एक से मैच करना है, मतलब किसके द्वारा क्या बॉन्ड खरीदा गया, कितने अमाउंट का खरीदा गया और फिर वो जो बॉन्ड है किस पॉलिटिकल पार्टी को गया, तो वो जो मैच करना है वो सारी चीजें इतना जल्दी नहीं हो सकता, वो हमारे पास सिस्टम नहीं है। और इसी की वजह से एसबीआई ने एक तरह से गुहार किया Supreme Court से कि आप हमें 30 जून का समय दे दीजिए। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि जब ये, ये फैसला आया था Supreme Court का और कहा गया कि 6 मार्च तक आपको सारी इंफॉर्मेशन देनी होगी, तब यहां पर लोगों को लग रहा था कि चलो फाइनली लोकसभा चुनाव के पहले जो भी फंडिंग वगैरह होती है उसके बारे में ट्रांसपेरेंसी आ जाएगी और लोगों को पता चल जाएगा कि किस पार्टी को कितना फंड गया, किसने दिया, ये सारी चीजें पब्लिक में आ जाएंगी। तो क्योंकि एसबीआई ने ऐसा नहीं किया, इसके खिलाफ एक पिटीशन डाला गया है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक एनजीओ है जिसका नाम है एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स। देखो अक्सर आप सुनते होंगे कि इस एनजीओ के बारे में, क्योंकि देश के अंदर जो पॉलिटिकल रिफॉर्म्स है, जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स है, उसको लाने में एडीआर ने बहुत सारे प्रयास किए हैं। ये आप देख सकते हो 1999 में इसको बनाया गया था, 25 साल पहले। इनके जो मेन फाउंडर्स हैं वो आप देख पाओगे, ये एक तरह का एनजीओ है और इनका जो मेन पर्पस है ये आप देख सकते हो, improve governance and strengthen Indian democracy by working on electoral and political reform. तो अक्सर इनके द्वारा डेटा वगैरह जारी किया जाता है कि किस पार्टी को कितना पॉलिटिकल फंडिंग हुआ है, किस पार्टी को सबसे कम हुआ है, इस तरह के कई सारे जो डेटा है वो एडीआर जो है पब्लिक के सामने रखती है। तो इन्होंने ही Supreme Court में आज सुबह एक पिटीशन डाला है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का और कहा है कि एसबीआई ने जानबूझकर डेलिबरेट तरीके से आपके जजमेंट की अवमानना की है। मतलब आपने जो जजमेंट दिया था, जो एसबीआई को मानना चाहिए था, उन्होंने इसको डिसोबे किया है। इसलिए हम यहां पर पिटीशन डाल रहे हैं Supreme Court के अंदर वापस से। और क्योंकि यहां पर यह पूरा मामला राइट टू इंफॉर्मेशन से रिलेटेड है, मतलब कि हमारे देश के लोगों को पता होना चाहिए कि जो Supreme Court ने कहा था एसबीआई को यह सब कुछ जमा करने के लिए, यह अभी तक जमा नहीं हो पाया है। खैर, यहां पर मैं आपको और इसके बारे में बताऊंगा कि जो एडीआर है इन्होंने क्या बोला है, लेकिन उसके पहले जो मैंने आपको बोला ना कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का पिटीशन डाला गया, ये होता क्या है? देखो, जब हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कहते हैं, इसको सिंपल अर्थ में आप ये समझ सकते हो कि जो कोर्ट है हमारे देश के अंदर या फिर कहीं पर भी दुनिया में, उसको डिसरेस्पेक्ट करना। जैसे कि अगर मान लो कोर्ट ने कोई जजमेंट सुनाया है आपको ये करना है और अगर आप वो नहीं मानते हो, या फिर आप पब्लिकली कहीं जाते हो और आप जजों के खिलाफ बोलना स्टार्ट कर देते हैं, जो सरकार, जो Supreme Court का जजमेंट आया है उसमें आप कहते हो कि ये जज ने ये घूस लिया है, या फिर मतलब बिना किसी प्रूफ के, बिना किसी चीज के आप कोर्ट को एक तरह से बदनाम करने की कोशिश करते हो, तो उसको हम कहते हैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। और अगर ऐसा होता है तो जो कोर्ट है वो एक्शन ले सकती है, आपको जेल भी भेज सकती है, आपके ऊपर फाइन भी लगाया जा सकता है। अगर हम भारत के अंदर बात करें, जब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की बात आती है तो आप देख सकते हो 1971 का कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट है, इसके अंदर सेक्शन 2A है और इसके अंदर इसको डिफाइन किया गया है दो तरीके से, एक होता है सिविल कंटेम्प्ट और दूसरा होता है क्रिमिनल कंटेम्प्ट। अगर हम पहला बात करें सिविल कंटेम्प्ट, तो इसका सिंपल अर्थ यह हुआ कि कोर्ट ने जो भी जजमेंट सुनाया और अगर आपने उसको नहीं माना तो उसको सिविल कंटेम्प्ट कहा जाएगा। तो उस केस में जनरली क्या होता है, जो कोर्ट है वो आपके ऊपर फाइन वगैरह लगा देती है। दूसरा जो क्रिमिनल कंटेम्प्ट होता है उस केस में क्या है कि अगर आप कोई चीज पब्लिश करते हो, पब्लिश कहने का मतलब आपने कोर्ट के खिलाफ कुछ बोला अपने मुंह से, या फिर आपने कहीं पर कोई आर्टिकल लिख दिया, किसी जज के खिलाफ कुछ कर दिया, अब तो इस तरह की जो चीजें होती हैं वो क्रिमिनल कंटेम्प्ट के अंदर आती है और वो अल्टीमेटली कोर्ट डिसाइड करती है क्या वो क्रिमिनल कंटेम्प्ट में आएगा या फिर सिविल कंटेम्प्ट में आएगा। तो क्रिमिनल कंटेम्प्ट के केस में क्या होता है कि आपको जेल भेजा जा सकता है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर जो एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स है उन्होंने यहां पर कहा है कि एसबीआई ने एक तरह से जानबूझकर जो transparency लानी चाहिए थी वो नहीं लाया और लोकसभा चुनाव के पहले पहले यहां पर लोगों को जो पता चलना चाहिए था पूरा रिफॉर्म्स के बारे में, पूरा जो फंडिंग किया गया है अभी तक बॉन्ड के माध्यम से, वो यहां पर अब लोगों को नहीं पता चल पाएगा, क्योंकि जानबूझकर एसबीआई जो है वो इस पूरे डेट को थर्टीएथ ऑफ जून तक खींचना चाहती है। और देखिए ADR ने एक और चीज कहा है, ADR ने कहा है कि एसबीआई के पास वो पूरा जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का सिस्टम है, जो आईटी सिस्टम है, वो सब कुछ है। अगर वो चाहें तो काफी आसानी से ये सारी इंफॉर्मेशन यहां पर दे सकते हैं, लेकिन उन्होंने ये नहीं किया और इसीलिए ये एक तरह से कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट माना जाना चाहिए। मतलब कि हो सकता है कि अगर मान लो Supreme Court इसकी सुनवाई करता है, और जैसे कि मैं आपको बता दूं, Supreme Court ने कहा है कि ये जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का पिटीशन है वो 11 मार्च को सुना जाएगा, मतलब मंडे को, अगले हफ्ते सुना जाएगा। तो मान लो अगर Supreme Court इस चीज को मान लेता है कि हाँ एसबीआई ने ऐसा गलत किया है, तो हो सकता है कि एसबीआई के ऊपर यहां पर जो फाइन है वो लगाया जाए। और देखना होगा कि अल्टीमेटली क्या Supreme Court का जजमेंट आता है। अल्टीमेटली अब मंडे को अब डिसाइड होगा कि Supreme Court इसको लेकर क्या कहता है। बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपको एक एक चीजें समझ में आ गई होंगी। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो which of the following is the fiscal policy, मतलब इन चारों में से कौन सा फिस्कल पॉलिसी से रिलेटेड है आपको बताना है। एक मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी होती है, राइट? तो आपको फिस्कल पॉलिसी कौन सा है इसमें आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।